तो अभी हमारा जो hotstar का ऐप है ना वो बिल्कुल परफेक्टली इंस्टॉल हो रहा है और अभी हमें यहाँ पर जो है ना परसेंटेज भी दिखाई दे रहा है। हेलो एवरीवन, अगर आप play store से disney plus hotstar के ऐप को डाउनलोड करने की कोशिश कर रहे हो लेकिन आप जैसे यहाँ पर इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपका जो ऐप है वो डाउनलोड नहीं हो रहा और आपको यहाँ पर पेंडिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है या फिर आपको कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई दे रहा है can't install Disney plus Hotstar. तो आप कैसे इस वाले प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो वही मैं आपको आज के इस Video में बताऊंगा। तो चलिए आज के इस कमाल के Video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आप देख सकते हो कि यहाँ पर मेरे जो play store है ना वहाँ से Disney plus Hotstar download नहीं हो रहा और कभी-कभी हमें पेंडिंग का ऑप्शन ही दिखाई देगा और कभी-कभी ऐसा दिखाई देगा can't install Disney plus Hotstar. तो अगर आपको भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, बहुत ही सिंपल सा तरीका बताता हूँ जिससे कि ये जो प्रॉब्लम है ये ठीक हो जाएगा। तो देखो, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो मैं आपको आज के इस Video में तीन से चार ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूँ जिसे करने के बाद डेफिनेटली ये जो प्रॉब्लम है ना ये ठीक हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, इस Video में आपको जो भी सेटिंग को बता रहा हूँ उन सभी सेटिंग को ठीक से एक बार जो है देख लेना है और उसके बाद में अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। इससे डेफिनेटली ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ फर्स्ट सेटिंग जिससे कि ये जो प्रॉब्लम है ये ठीक हो जाएगा। तो अभी हमारी जो फर्स्ट सेटिंग है ना वो बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो क्या है देखो, उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको बैक कर देना है और अब आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है और जैसे आप यहाँ पर स्क्रॉल करते हो तो कुछ इस तरीके का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको करनी है। वो क्या है कि यहाँ पर आपको सबसे पहले तो एक बार देख लेना है कि क्या आपने आपके जो मोबाइल डेटा है उसे ऑन किया है या फिर नहीं। अगर आपने नहीं किया होगा तो कर देना। और हाँ, अब आपको क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर दिखाई देगा एरोप्लेन मोड या फिर फ्लाइट मोड या फिर एयर मोड। तो आपको क्या करना है, आपका जो एरोप्लेन मोड होता है ना उसे एक बार ऑन कर देना है। तो अभी आप जैसे ही इसे ऑन कर दोगे ना तो अभी आप देखो कि अभी हमारा जो नेटवर्क है वो चला गया है। तो अब आपको क्या करना है, एक बार इसे ऑन कर देना है और अब आपको इसे ऑफ कर देना है। इससे हमारा जो नेटवर्क है वो फिर से आ जाएगा, यानी कि रिफ्रेश हो जाएगा। और इससे हो सकता है कि अगर कोई नेटवर्क से रिलेटेड दिक्कत हो तो वो सॉल्व हो जाएगी और आपका जो play store है उसमें से आपका Disney Plus Hotstar का ऐप डाउनलोड हो जाए। लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ हमारी दूसरी सेटिंग जिससे कि ये प्रॉब्लम बहुत हद तक ठीक हो सकता है। वो क्या है देखो, जो हमारी दूसरी सेटिंग है ना उसके लिए आपको सबसे पहले तो आपके फ़ोन की जो सेटिंग्स का ऐप होता है ना उसे ओपन कर देना है। जैसे आप आपके फ़ोन की सेटिंग के ऐप को ओपन कर दोगे तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको सिंपली कुछ इस तरीके से स्क्रॉल कर देना है एंड स्क्रॉल करने पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा या फिर आपको ढूंढना पड़ेगा, उसका नेम होगा ऐप्स, या फिर कुछ फ़ोन में ये जो है डायरेक्टली मैनेज ऐप्स लिखा आएगा। तो आपको ऐप्स या फिर मैनेज ऐप्स आपके फ़ोन में जो भी लिखा होगा आपको उस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ऐप्स वाले ऑप्शन पे आ जाओगे तो अभी आपको दिखाई देगा मैनेज ऐप्स का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है।
और अगर आपको इन दोनों में से कुछ भी ना मिले तो आप डायरेक्टली सेटिंग में सर्च कर सकते हो मैनेज ऐप्स। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सिंपली सर्च कर देना है google play store, क्योंकि हमारा play store से ऐप डाउनलोड नहीं हो रहा। तो आपको ये जो google play store का ऐप है ना, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो अभी हमारा जो google play store का ऐप इन्फॉर्मेशन होता है ना, वो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। ये देखो यहाँ पर आपको दिखाई देगा डेटा यूजेज का ऑप्शन। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको इस डेटा यूजेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो डेटा यूजेज वाले ऑप्शन पे, तो अभी आपको कुछ इस तरीके के ऑप्शंस दिखाई देंगे। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको दो से तीन ऑप्शन मिलेंगे, मोबाइल डेटा, वाईफाई और बैकग्राउंड डेटा। तो अब अगर इन तीनों में से एक भी ऑप्शन ऑफ होगा ना, तो फिर आपके play store में नेट नहीं जा रहा होगा और शायद इसी वजह से आपका जो Disney plus hotstar का ऐप है वो डाउनलोड ना हो रहा हो। तो आपको क्या करना है, इन तीनों को ऑन कर देना है। जैसे आप इन तीनों को ऑन कर दोगे तो यही भी हमारी सेकंड सेटिंग हो जाती है। अब मैं आपको बता दूँ थर्ड सेटिंग, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। लेकिन दोस्तों आज के इस video में मैं आपको जो फोर्थ सेटिंग बताने वाला हूँ ना, वो बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है, क्योंकि उस सेटिंग से डेफिनेटली आपका जो ये प्रॉब्लम है ये ठीक हो जाएगा। तो उस सेटिंग को ज़रूर से देखना। फिलहाल के लिए हम बात करते हैं थर्ड वाली सेटिंग की। तो हमारी जो थर्ड वाली सेटिंग है उसको मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। जो हमारा जो सबसे फर्स्ट पार्ट है वो क्या है, उसके लिए आपको सेटिंग्स के ऐप को ओपन कर देना होगा। जैसे आप सेटिंग के ऐप को ओपन करोगे तो आपको फिर एक बार यहाँ पर ऐप्स वाला ऑप्शन पे जाना है और मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। लेकिन इस बार आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको सर्च कर देना है पैकेज इंस्टॉलर। तो आप जैसे यहाँ पर सर्च करोगे ना पैकेज इंस्टॉलर, तो ये देखो कुछ इस तरीके का ऐप आपको दिखाई देने लगेगा। अब आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वाले ऐप को ओपन करोगे तो अभी आपको यहाँ पर नीचे की तरफ क्लियर डेटा दिखाई देगा। आपको इस पर क्लिक करना है, क्लियर कैशे पे क्लिक करना है और ओके कर देना है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, हो सके तो आप जो यहाँ पर जो है क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक कर देना, तो प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगा। अब मैं आपको बता दूँ हमारा सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट क्या है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके लिए आपको जो है play store को ओपन करना है। play store ओपन करने के बाद आपको बैक करना है और यहाँ पर आपको होम पेज पे आना है। अब होम पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पर जो आपकी प्रोफाइल वाला आइकॉन दिखाई देता है ना, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के ऊपर आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि आपने कौन से जीमेल आईडी से लॉगिन किया है। तो आपको क्या करना है, आपने जिस भी जीमेल आईडी से लॉगिन किया होगा उसे छोड़ के किसी दूसरे जीमेल आईडी से आपके play store के ऐप को ओपन करना है। इससे डेफिनेटली आपका जो प्रॉब्लम है ये ठीक हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ फाइनली हमारी फोर्थ और बहुत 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 इंपॉर्टेंट सेटिंग वो क्या है। देखो उसके लिए आपको सबसे पहले तो आपके फ़ोन में जो सेटिंग्स का ऐप होता है ना उसे ओपन कर देना है। उसे ओपन करने से पहले आपको बता देता हूँ कि आपको क्या करना है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है वो है स्टोरेज की। तो आपको क्या करना होगा, आपके फ़ोन में आपको बस इतना चेक कर लेना होगा कि आप जिस भी ऐप को डाउनलोड कर रहे हो या फिर Disney Plus Hotstar को भी अगर आप डाउनलोड कर रहे हो तो उसके लिए भी आपके फ़ोन में इनफ स्टोरेज होनी चाहिए जिससे कि ऐप जो है वो डाउनलोड हो जाए। तो आपको इन ऑलमोस्ट एक आध जी बी तो खाली रखना ही होगा। ओके, तो एक जी बी आपको फ्री रखना है। अब हमें क्या करना है, सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर जो है ना फिर एक बार आपको यहाँ पर जो है ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर एक बार आपको यहाँ पर मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है और इस बार आपको यहाँ पर जो है सर्च कर देना है google play store. तो जैसे आप यहाँ पर सर्च करोगे google play store तो हमारा जो play store का ऐप इन्फॉर्मेशन है वो ओपन हो जाएगा। तो ये देखो अभी ये रहा हमारा play store का ऐप इन्फॉर्मेशन, आपको इस पर क्लिक करना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर करनी है बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग, वो है सबसे नीचे की तरफ। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, हमने जैसे पैकेज इंस्टॉलर का क्लियर डेटा और क्लियर कैशे किया था ना, सेम आपको वही करना है। यहाँ पर आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, कैशे पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। अब ये सब कुछ करने के बाद भी आपका जो Disney plus hotstar का ऐप है वो डाउनलोड नहीं हो रहा, तो आपको क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके कर देना है। इससे डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अब हम चले जाते हैं play store में और यहाँ पर हम जो है सर्च कर देंगे Disney Plus Hotstar. तो ये आप देखो hotstar सर्च कर देते हैं हम और यहाँ पर ये रहा हमारा hotstar का ऐप। तो अभी मैं जैसे इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो अभी हमारा जो hotstar का ऐप है ना वो बिल्कुल परफेक्टली इंस्टॉल हो रहा है और अभी हमें यहाँ पर जो है ना परसेंटेज भी दिखाई दे रहा है। अगर आपको ये Video इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो Video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.